हेलो फ्रेंट्स कैसे हैं आप लोग उम्मीद करता हूँ यार बहुत अच्छे होंगे तो गाइस आज मैं आपको दुनिया का बहुत ही खुबसूरत स्टेडियम दिखाने जा रहा हूँ अब से खुबसूरत मैदान धरमशाला का स्टेडियम बहुत ही खुबसूरत और उसका जो यह गेट नंबर फाइव है यहां से हमारी एंट्री होती है स्टेडियम के गेट नंबर फाइव के ठीक सामने आपको रिफ्रेश्मेंट पॉइंट नजर आएगा यहां पर रिफ्रेश्मेंट के लिए बनाया गया एक छोटा सा मार्केट यहां पर स्टॉल्स वगएरा देखने को आपको मिलिंगे जहां से आप थोड़ा अपना तूरिस्ट हैं उनके लिए गेट नंबर फाइब से एंट्री होती है तो यहां पर आपको एक छोटा सा ग्राउंड नजर आएगा यहां पर जो है यह प्रैक्टिस ग्राउंड है यहां पर लोग जो भी मैच होते हैं उससे पहले जो भी प्रैक्टिस करती है टीम वह इसी जागा करती है उसके अंदर और हम एंट्री करेंगे गुसेंगे जब मैदान के अंदर तो आप देख सकते हो बहुत ही खुबसूरत आपको नजारा देखने को मिलेगा वैसे तो हिमाचल प्रदेश किर्केट असोशेशन स्टेडियम भारत के हिमाचल प्रदेश के ध्रमशाल निकाए हिमाचल प्रदेश किर्केट असोशेशन का यहाँ पर हेड़कॉर्टर भी रहे और इसलिए 2023 जो किर्केट विश्ट कप हुआ था उसके पांच मैचों की मेजबानी भी की थी जिसमें निजलेंड बनाम भारत भी शामिल है दोस्तो आपने जो अभी पिछली सार ल खुबसूरत नजारा खुबसूरत स्टेडियम आपको देखने को मिलेगा कहा जाता है कि दुनिया का सबसे खुबसूरत और सबसे ज्यादा मतरब उचाई पर स्टेडियम है इस से जादा उचाई पर ऐसा स्टेडियम आज तक नहीं बनाए जितना उचाई पर यह स्टेडियम बना हुआ है वैसे तो यह स्टेडियम रंजी ट्रोफी मैचों और अन्य घरेलू मैचों के लिए हिमाचल प्रदेश किरकेट टीम के लिए एक डुमेस्टिक मैदान के रूप में कार्य करता है और इस्टेडियम ने पंजाब किंग्स की IPL टीम है उसका जो घरेलू स्टेडियम है उसके रूप में भी कुछ IPL मैचों की इसने मिजवानी भी की है और यहाँ पर यहाँ जो सुरम में इस्थल है भारत में अजुतिय है क्योंकि यहाँ संबुद्र टल से लगभग 1457 मीटर की उचाई पर रिस्तेत है और इसकी प्रस्ट भूमी में बर्फ से ढके हमालेया परवत है यहाँ पर जो निकट हवाई अड़ा आपको देखने को मिलेगा वो है कांगड़ा हवाई अड़ा और यहाँ से आप धरमशाला आ सकते हो जो लगभग 8 किलोमीटर दूरी पर है पहाड़ी इलाकों कठोर शर्दियों के दौरान जिसके दौरान मत्रब यहाँ पर बरिबारी होती है तो जो जो मेन बादा मती है मैचों में तो काफी मैच यहाँ पर नहीं हो पाते है दरी沒 хлफल export यहाँ पर बाकी सीजन में मैच होते हैं आप देख सकते हो बहुत कंट ही खुब्सूरा में सामने आप देख सकते हो यह अई पवiaलियेन अइंड बहुत ही खुबसूरत है यह dressing room है सामने जो मैंने आपको दिखाया बहुत ही खुबसूरत stadium यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा पूरा green री देखने को मिलेगा सामने आप देख सकते हो बरफीले पहाला आपको देखने को मिलेगे stadium के ठीक पीछे तो यह कुछ खास बनाता ह रहा है बहुत ही खुबसूरत है यह इंडिया का ही नहीं दोस्तों यह दुनिया का सबसे खुबसूरत स्टेडियम है तो यह एक पॉइंट खोल लखा है टूरिस्ट के लिए जो भी टूरिस्ट यहां पर पॉइंटेयूम को विज्ट करना चाते है इस हूबसूरत इस्टेडियूम को, उसके लिए यह एक पॉइंट खोल लगता है ने निश्ञ इंट्री नहीं है और इस्टेडियूम के अंधर इलाओ नहीं है क्योंकि आप जानते हो कि यार अगर पॉइलिक को ऐलाओ कर देंगे, तो Stadium की, पतलब Tests Nest भी हो सकता है या तोakers of Stadium में थोड़ा दिक्कते भी हो सकती है क्योंकि यहाई पर Stadium में आप देखोगे तो भहुत ही खुब सूरत है और maintenance यहाँ पर हमेशा maintenance करना पड़ा है Stadium को क्योंकि आप देखोगे यहाँ पर रोक मतलब том पानी का छिड़काउब भी हो रहा है और काफी मेंटेन करना पड़ता है इसलिए यहां पर इसके स्टेडियम के अंदर नॉर्मल लोगों को मतलब टूरिस्ट लोगों को एलाओ नहीं करते हैं आप देख सकते हो यहां पर पानी डाला जा रहा है स्टेडियम में ताकि पूरा देखने नहीं आया तो समझो उसकी जो धरमशाला की यात्रा है वो अधूरी रह गई है दोस्तो एक मैं आपको एक जवर्दस एक फैक्ट बताता हूं इस मैदान पर खेलने वाली जो पहली इंटरनेशनल टीम थी वो पाकिस्तान किरकित टीम थी और उन्होंने 2005 में इंडि लागी एक स्टोरी एस की और इस स्टेडियम में जो पहला ओडियाई मैच हुआ था वो 27 जनवरी 2013 को भारत और इंग्लेंड के बीच खेला गया था इंग्लेंड ने यह मैच साथ विकेट से जीता था और इस स्टेडियम में जो पहला टेस्ट मैच हुआ था वो 25 से 29 और सौराश किरकेट असोसिएशन स्टेडियम होलकर स्टेडियम और डॉक्टर वाईयेस राश शेकर रेडी वीडी सीए किरकेट स्टेडियम के साथ भारत में छे नए टेस्ट मैस इस तलो में से एक के रूप में चुना गया था मेरे experience से अगर मैं आपको बताऊं तो आप जब भी stadium आओगे या ticket book करोगे जितना उपर की seat book करोगे उतना अच्छा आपको नजारा देखने को मिलेगा और जितना नीचे की करोगे उतना अच्छा नहीं देखने को मिलेगा वैसे अच्छा ही है लेकिन जितना उपर है उतना भार भी बना हुआ है लेकिन stadium premises के अंदर भी आपको देखने को मिलेगा तो अभी तो कोई international match नहीं है तो अभी यह आपको खाली देख रहा है लेकिन यहीं पर यह refreshment point है इंटरनेशन में जब भी होता है तो लोगों के लिए audience के लिए refreshment point है यहाँ पर जो भी खाना पीना ह या आप कर सकते हो और यहाँ पर वास्रूम भी यहाँ पर देखने को मिलेगा तो यहाँ पर वास्रूम भी है और refreshment point भी है दोनों चीज़े है तो यह भी अच्छी चीज़ यहाँ पर देखने को मिलती है तो फ्रेंग्स कैसा लगा आपको धरमचाला का बहुत ही खुबसूरत स्टेडियम कमें सेक्शन में जाके आप जरूर बताएं वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और मिलते हैं नए ब्लोग के साथ बाबाई एंड टेक कियर